हेलो फ्रेंड्स, मैं संतोष कुमार Digital Kstar में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आप भी व्हाट्सएप पे बल्क मैसेज करते हो और आपका नंबर ब्लॉक हो जाता है, जो कि हर एक स्टार्टअप्स, बिजनेस एंड फ्रीलांसर्स को फेस करना पड़ता है। और यदि आप वर्चुअल नंबर से बल्क मैसेज करते हैं तो मात्र 5 से 10 नंबर पे मैसेज करने के बाद वर्चुअल नंबर भी ब्लॉक हो जाता है। और यदि आप व्हाट्सएप के ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स को देखें तो मेटा ने 2023 में 20 मिलियन, that means 2 crore WhatsApp numbers को बैन किया है। ये वो नंबर है जो कि व्हाट्सएप पे बल्क मैसेजिंग के लिए यूज किया जाता था। That means without official API का व्हाट्सएप बल्क मैसेज सेंड करना इम्पॉसिबल हो गया है। तो दोस्तों, उसी को देखते हुए मैंने मेटा का पार्टनरशिप प्रोग्राम ज्वाइन किया है और लॉन्च किया है व्हाट्सएप का Official API सिस्टम। दोस्तों, जिसका यूज करके आप बहुत ही आसानी से unlimited WhatsApp bulk message with button send कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप इसके प्राइसिंग प्लान्स की बात करें तो ये ए आई सेंसी और वाती से भी लो कॉस्ट में आपको मिल जाता है। दोस्तों, Official API सिस्टम को एक्टिवेट करना बहुत ही आसान है। आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, जैसे कि बिजनेस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, इसमें आपका एमएसएमई हो सकता है या आपका जीएसटी हो सकता है। आपके पास कोई भी बिजनेस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है तो हो जाएगा। वेबसाइट लगता है, फेसबुक बिजनेस अकाउंट लगता है और एक न्यू मोबाइल नंबर लगता है जिससे कि आपका व्हाट्सएप चलेगा। दोस्तों, यदि आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स है तो ठीक है, नहीं तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे टीम मेंबर्स हैंडल कर लेंगे। आपको ये डॉक्यूमेंट्स अरेंज करके दिया जाएगा आपके बिजनेस नेम से। दैट मीन्स आपको फुल्ली वेरीफाई करा के दिया जाएगा। दोस्तों, अब देखते हैं कि WhatsApp bulk message with button कैसे क्रिएट करेंगे एंड कैसे सेंड करेंगे। सारा कुछ आज के इस video में मैं डिटेल में बताऊंगा, तो इस video को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। अगर आपको इस video को देखने के बाद कोई भी प्रॉब्लम होगा तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मेरे Support Team का नंबर मिल जाएगा। आप मेरे Support Team से बात कीजिए, आपके सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देंगे। आपके जो भी क्वेरी रहेगा सारे क्वेरी सॉल्व हो जाएंगे। दोस्तों, आप देख सकते हो ये हमारा व्हाट्सएप का Official API पोर्टल, जहां से हम WhatsApp API को वेरीफाई करके और इसमें इंटीग्रेट करके यूज़ करेंगे, बल्क मैसेज सेंड करेंगे, चैट बोट क्रिएट करेंगे, बटन मैसेज क्रिएट करके सारा कुछ आप यहाँ पे कर पाओगे। दोस्तों, यदि आप इसके प्राइसिंग की बात करें तो आपको प्राइसिंग भी मार्केट में किसी से भी कोई भी पोर्टल है, सारे पोर्टल से आपको बहुत ही लो कॉस्ट में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो जो मेरे पोर्टल का प्लान है, एनुअल प्लान है, वो है 5000 ईयरली। लेकिन यहीं पे आप वाती या ए आई सेंसी का देखते हो, इसका जो पर मंथ प्लान है वो है 6000। अगर एनुअली देखें तो इसका एनुअली बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, ठीक है। और यहाँ पे ए आई सेंसी का देखो तो ए आई सेंसी में भी इसका जो प्राइसिंग प्लान है वो बहुत डिफरेंट होता है। ईयरली देखोगे तो आपको बहुत महंगा पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए दोस्तों, यदि आप लो प्राइस में व्हाट्सएप का Official API यूज़ करना चाहते हो आपको ये पोर्टल बेस्ट रहेगा, ठीक है। इस पोर्टल का लिंक मैं आपके इस video के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अब हम देखते हैं कि कैसे हम इसको सेटअप करेंगे, कैसे हम bulk message with button send करेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको इसका Official API डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवा के लेना पड़ेगा। जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाता है तो आपको दो पोर्टल मिलता है, ठीक है। एक तो आपको Official API का पोर्टल मिलेगा जहां पे आप API इंटीग्रेट करोगे। दूसरा आपको बिजनेस मैनेजर का पोर्टल मिलता है जहां पे आप अपने टेम्पलेट्स को वेरीफाई करवाओगे। जब आप टेम्पलेट्स क्रिएट करोगे तो आपका टेम्पलेट्स रिव्यू में जाता है। जब रिव्यू होके वेरीफाई हो जाता है तब आप उस टेम्पलेट्स को बल्क मैसेजिंग में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये दो पैनल आपको मेरे टीम के तरफ से रेडीमेड क्रिएट करके मिलेगा, सब कुछ सेटअप करके आपको मिलेगा, ठीक है। उसको यूज़ कैसे करना है वो सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बटन मैसेज कैंपेन क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको इसको लॉगिन कर लेना है, business manager business dot Facebook dot com. जब यहाँ पे लॉगिन करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो आपको क्रिएट टेम्पलेट्स का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्रिएट टेम्पलेट्स पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस आ जाते हैं। आपको यहाँ पे कैटेगरी मार्केटिंग करना है, यूटिलिटी या ऑथेंटिकेशन, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, मार्केटिंग करेंगे, प्रमोशंस करेंगे अपने प्रोडक्ट्स को, तो मार्केटिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे भी आपको दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। Send promotional offers, announcements, announcements more to increase awareness and engagement. तो आपको कस्टम यूज़ करना है या प्रोडक्ट मैसेज यूज़ करना है, आपको जो यूज़ करना है आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कस्टम को यूज़ करूँगा, सिंपली कस्टम पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे name of your message template, मैं यहाँ पे अपने टेम्पलेट का नेम डाल दिया डेमो फाइल, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे लैंग्वेज डालना है, तो लैंग्वेज आपको इंग्लिश रखना है तो इंग्लिश आप यहाँ पे रख सकते हैं। आप जो भी लैंग्वेज आप रखना चाहते हैं आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आप मल्टीपल लैंग्वेज यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ये करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे टेम्पलेट्स क्रिएट करने के सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एडिट टेम्पलेट्स सबसे पहले दिखाया गया है हेडर, ठीक है। आप अपने टेम्पलेट्स का सबसे पहले हेडर क्रिएट कीजिए। तो हेडर यहाँ पे देख सकते हैं नीचे है, यहाँ पे हेडर कुछ नहीं रखना चाहते, टेक्स्ट या मीडिया रखना चाहते हैं, आप जो भी हेडर रखना चाहते हैं आप यहाँ पे रख सकते हैं। तो जैसे मुझे मीडिया रखना है तो मैं यहाँ पे मीडिया सेलेक्ट करूंगा और मीडिया जैसे मैं सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस मिल जाते हैं, इमेज, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, लोकेशन। आपको जो भी हेडर रखना है, मतलब जो भी मैसेज आपको क्रिएट करना है आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। जैसे मुझे इमेज डालना है, यहाँ पे मैं इमेज डाल दिया और यहाँ जस्ट नीचे आना है और यहाँ पे देख सकते हैं image choose JPG PNG file. तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और जो भी इमेज मुझे सेंड करने हैं वो इमेजेस मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा। जैसे मुझे ये इमेज एग्जांपल के लिए सेंड करना है, ब्रॉडकास्ट करना है, तो मैं ये इमेज सेलेक्ट करूँगा और इसको ओपन कर लूँगा। और फ्रेंड्स आप एक चीज़ और आपको मैं बता दूँ, यहाँ देखिए सबसे नीचे आना है और यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आप मैसेज क्रिएट करोगे उसका प्रीव्यू आप डायरेक्ट यहाँ पे देख सकते हो। जैसे मैंने हेडर में इमेज डाला तो इस तरह से इमेज दिख रहा है, ठीक है। अब मैं इसके नीचे टेक्स्ट डालूंगा, बॉडी में टेक्स्ट डालूंगा तो यहाँ पे टेक्स्ट दिखेगा, उसके नीचे हम बटन्स डालेंगे तो बटन्स दिखेंगे। यहाँ पे आप लाइव देख सकते हो कि आपका टेम्पलेट्स आपके customers को कैसे दिखेगा। इमेज डालने के बाद सिंपली आपको नीचे आ जाना और यहाँ पे अपना मैसेज रेडी करना, आप बॉडी में क्या कंटेंट डालना चाहते हो, ये आपका मेन कंटेंट है जो आपके customers रीड करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपना बॉडी कंटेंट डाल देता हूँ। यहाँ पे आपको अपना बॉडी कंटेंट डाल देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लाइव दिख जाएगा, जो भी आप यहाँ पे क्रिएट करोगे सब कुछ आपको लाइव दिखेगा कि आप कैसे टेम्पलेट्स क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे इसको बोल्ड कर सकते हो, जिसको आपको जैसे करना है, जैसे मुझे इसको हाईलाइट करना है, बोल्ड करना है, मैं यहाँ पे इसको बोल्ड कर दिया तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये बोल्ड हो चुका है। जिसको जैसे यूज़ करना है, आप वेरिएबल्स ऐड करना चाहते हो, कोई मोनो स्पेस लगाना चाहते हो, कोई इमोजीज लगाना चाहते हो, जो आप करना चाहते हो आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको देख सकते बोल्ड कर देता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा इस तरह से टेम्पलेट्स क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपना हेडर इमेज डाल दिया, बॉडी कंटेंट डाल दिया। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फुटर क्रिएट करना है तो क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि फुटर में जाएगा बाय soflers डॉट कॉम या जो भी आपको डालना है, फुटर्स डालना है तो आप डाल सकते हैं, नहीं डालना है तो नहीं डालिए, या ये ऑप्शनल है, ठीक है। मैं फुटर नहीं डालूंगा, ठीक है। फुटर के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे बटन्स, अब हम यहाँ पे बटन्स क्रिएट करेंगे। कैसे हम लिंक बटन कर क्रिएट करेंगे, कैसे हम कॉल बटन क्रिएट करेंगे, ये सारा बटन्स आपको यहाँ पे क्रिएट करने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ऐड बटन है, तो यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, देख सकते हैं दो विजिट वेबसाइट बटन क्रिएट कर सकते हैं मैक्सिमम, एक कॉल का बटन क्रिएट कर सकते हैं और कॉपी ऑफर कोड का क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। जो कि ये ज़्यादा लोग यूज़ नहीं करते, जो मैक्सिमम लोग यूज़ करते हैं वह है विजिट वेबसाइट और कॉल का, ठीक है। मैं सबसे पहले विजिट वेबसाइट पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे मैं डाल दूंगा, यहाँ पे आपको बटन टेक्स्ट डालना है जो कि आपको दिखेगा बटन, आपके कस्टमर को कौन सा बटन दिखेगा, इस तरह से दिखेगा। यहाँ पे मैंने एनरोल नाउ डाल दिया और यहाँ पे जो हमारा लिंक है वो लिंक यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। अब आपको दूसरा बटन क्रिएट करना है तो आप दूसरा भी बटन क्रिएट कर सकते हो। सिंपली ऐड ए बटन पे क्लिक कीजिए। अभी जैसे मैंने वेबसाइट डाल दिया, अब मैं यहाँ पे कॉल का बटन डाल देता हूँ। यहाँ पे डाल दिया कॉल फ़ोन नंबर और यहाँ पे बटन, यहाँ पे बटन टेक्स्ट डालेंगे कॉल अस, ठीक है, कॉल अस डाल दिया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे अपना नंबर आपको डालना पड़ेगा, तो अपना जो आपका कंट्री कोड है आप कंट्री कोड यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे फ़ोन नंबर डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने call to action buttons create कर लिया है। बटन्स क्रिएट करने के बाद सिंपली आपको ऊपर आना है और इसको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे तो यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ पे इसको कंफर्म कर दीजिए। तो आप देख सकते हो हमारा जो है वो टेम्पलेट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है, ठीक है। क्रिएट होने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ये रिव्यू में चला गया। अगर आपका यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आप एक बार इसको रिफ्रेश कर दीजिए। जैसे आप रिफ्रेश करेंगे तो आपका जो टेम्पलेट्स है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। रिफ्रेश कर लेना, रिफ्रेश करेंगे तो आपका टेम्पलेट्स यहाँ पे शो हो जाएगा और ये एक से दो मिनट में रिव्यू में रहेगा और रिव्यू से वो आप देख सकते हैं एक्टिव क्वालिटी, ठीक है। तो आप इसको आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपका टेम्पलेट्स अच्छा रहता है, अच्छा से आप क्रिएट करते हो, कोई स्पैमिंग नहीं रहता है, तो जस्ट ही आप क्रिएट करोगे और आपका जो टेम्पलेट्स है वो रेडी टू यूज़ हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा टेम्पलेट्स रेडी हो गया। ये स्टेप्स हमें करना है फेसबुक बिजनेस मैनेजर में। इतना करने के बाद अब हमें जाना है Official API पोर्टल पे। आप देख सकते हो ये पोर्टल पे आपको जाना है। इसको लॉगिन कर <clears throat> इसको लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे बल्क मैसेजिंग सेंड करना है। आपने ऑलरेडी टेम्पलेट्स क्रिएट कर लिया, आपका टेम्पलेट्स रेडी टू यूज़ है। तो हम सबसे पहले क्या क्रिएट करेंगे कि हमें किस नंबर पे मैसेज भेजना है, वो हमें ग्रुप सबसे पहले क्रिएट करने हैं। दोस्तों इस पोर्टल में नंबर्स लाने के लिए सबसे पहले आपको ग्रुप क्रिएट करना पड़ेगा। तो आपको सिंपल कॉन्टैक्ट्स में जाना है और यहाँ पे ग्रुप पे क्लिक करना है। जैसे आप ग्रुप ग्रुप से क्लिक करोगे इस तरह से आपको इंटरफेस आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ग्रुप्स क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ मैं डेमो के डेमो ग्रुप में मैंने एक कॉन्टैक्ट डाल रखा है, टेस्ट में मेरा एक भी कॉन्टैक्ट नहीं है। आप ग्रुप ऐड करना चाहते हो तो ऐड न्यू ग्रुप कर सकते हो, है ना। तो यहाँ यहाँ पे मैं डाल देता हूँ डेमो फाइव या जो भी है, मैं डेमो ही रखता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जो भी नाम आपको डालना है आप नाम डाल सकते हैं और यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो। तो ये देख सकते हैं आप इस तरह से ग्रुप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। ग्रुप यहाँ पे क्रिएट हो गया। ग्रुप क्रिएट करने के बाद आपको एक्सेल जो सीट है, एक्सेल सीट ओपन कर लेना है। एक्सेल सीट ओपन करने के बाद आपको एक कॉलम में फ़ोन नंबर डालना है और नंबर नेम भी डालना चाहते हो तो आप नेम भी यहाँ पे डाल सकते हो, उसका वेरिएबल आप डाल सकते हो, ठीक है। वेरिएबल डालोगे तो नेम के साथ उसको मैसेज जाएगा, ठीक है। तो ये करने के बाद सिंपली हम क्या करेंगे, इसको सेव कर लेंगे, ठीक है। अब सेव एक्सेल फाइल को मैंने सेव कर लिया है। आप सिंपली कॉन्टैक्ट्स में जाएंगे और यहाँ पे इसको इंपोर्ट कर देंगे। यहाँ पे सीएसवी फाइल बोला है चूज़ करने को, तो मैं यहाँ पे सीएसवी फाइल चूज़ कर लूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको डाउनलोड करके रखा हूँ, यहाँ पे चूज़ कर लिया और यहाँ पे देख सकते हो आ गया। और ग्रुप किस ग्रुप में डालना है, तो मुझे डेमो ग्रुप में डालना है, इंपोर्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो डेमो ग्रुप में यहाँ पे मेरे तीन नंबर्स आ चुके हैं। इस तीन नंबर्स को मुझे बल्क मैसेज करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा कॉन्टैक्ट ऑलरेडी आ चुका है। डेटा अपलोड करने के बाद आपको सिंपली कैंपेन में जाना है। देखिए तीन स्टेप में होता है। फर्स्ट स्टेप में आपको टेम्पलेट्स क्रिएट करना है, सेकेंड स्टेप में आपको डेटा अपलोड करना है और थर्ड स्टेप में आपको कैंपेन क्रिएट करना है। तो कैंपेन सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे सेंड न्यू कैंपेन क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे आपको अपने कैंपेन का नेम डालना है। मैं यहाँ पे डेमो डाल देता हूँ। डेमो डालेंगे, यहाँ पे आपको अपना टेम्पलेट्स क्रिएट सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे जो मैं डेमो टेम्पलेट्स है, डेमो टेम्पलेट सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे देखिए आपको जो डेमो कॉन्टैक्ट था, कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए है और यहाँ पे देख सकते हैं ignore schedule time and send now. अगर आप शेड्यूल करना चाहते हो तो आप इसको शेड्यूल कर सकते हैं, यहाँ से आप डेट एंड टाइम सेलेक्ट करके शेड्यूल कर सकते हैं, नहीं तो सिंपली इसको ऑन कर लीजिए और यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए। जैसे अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे कैंपेन सेंड करने के लिए रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्टेप में एक बार और आपको यहाँ पे अपना जो इमेजेस था, जो इमेज आपने वेरीफाई करवाया था टेम्पलेट्स में, सेम इमेज आपको यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली इस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो आपका इमेजेस है, इमेज आप यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं आपका इमेज अपलोड हो चुका है। इस तरह से आपका इमेज आ गया, आपका बॉडी टेक्स्ट आ गया और इस तरह से आपका जो है सो बटन्स आ गया है। सेंड कैंपेन पे क्लिक करेंगे, आपका जो कैंपेन है वो सेंड हो चुका है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं पेंडिंग सेंड बता रहा है, तो मैं इसको रिफ्रेश पे क्लिक करूँगा और रिफ्रेश करके देख लेता हूँ। तो आप फ्रेंड्स देख सकते हो यहाँ पे सक्सेसफुली डिलीवर्ड हो चुका है और मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो हमारा मैसेज है वो सक्सेसफुली आ गया और यहाँ पे आप देख सकते हो digital kstar लिखा हुआ और यहाँ पे देख सकते हो ये जो Official API है, आपको ऐसा लगता होगा कि Official API नहीं है, ये Official API, Official API रहेगा तो आपको यहाँ पे कॉल का ऑप्शन नहीं आएगा। ये जो शेयर का ऑप्शन है सिर्फ आपको शेयर का ऑप्शन ही आएगा Official API में, बाकी अगर नॉर्मल रहेगा तो वहाँ पे कॉल का भी ऑप्शन आता है, ठीक है। और यहाँ पे इसका मैसेज आप देख सकते हो, इस तरह से आपका इमेज शो होगा, कंटेंट शो होगा और यहाँ पे आपका बटन शो होगा। जैसे बटन पे क्लिक करोगे तो आप रिडायरेक्ट हो जाओगे, ठीक है। कॉलर्स पे क्लिक करोगे तो कॉल करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। कोई आपको चाहता है कि मैसेज नहीं करे तो आप सिंपली स्टॉप प्रमोशंस पे क्लिक करोगे तो आपको बाद में मैसेज वो करेगा भी तो नहीं आएगा आपके नंबर, ठीक है। इस तरह से फ्रेंड्स आप व्हाट्सअप का Official API लेके आप अपने customers को व्हाट्सएप पे मार्केटिंग करके बहुत ही आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं, अपने बिजनेस को ऑनलाइन एक्सपेंड कर सकते हैं। अगर आप भी अपने बिजनेस को व्हाट्सअप मार्केटिंग के थ्रू इंक्रीज करना चाहते हैं, एक्सपेंड करना चाहते हैं, तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मेरे टीम मेंबर्स का नंबर है, मेरी टीम से बात कीजिए। आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं भी है तो मेरे जो टीम मेंबर्स है वो डॉक्यूमेंट्स सब कुछ अरेंज कर देंगे आपके लिए और आपका API सेटअप करके देंगे। तो I hope कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।